सफ़र का जायका हमारे इस नए सत्र में आपका फिर से स्वागत है। आपको पता ही है कि हर सत्र में मैं एक नए स्थान जाता हूँ और वहाँ कैसे पहुँचा जाए, वहाँ के भोजन और अन्य व्यवस्थाओं की जानकारी आपको देता हूँ। आज के इस जायके में मैं आपको All India Institute of Medical Science Bhubaneswar की जानकारी देने जा रहा हूँ। पूरे भारत में 24 AIIMS की स्थापना की बात चल रही है, उसमें से कई हो चुके हैं, छः अभी होने बाकी हैं। उनमें यह जो AIIMS है यह अपने आप में अग्रणी है। अग्रणी इसलिए है कि इसमें ODISHA राज्य के अतिरिक्त पश्चिम बंगाल के भी बहुत सारे लोग जाते हैं, वहाँ इलाज करवाते हैं और ठीक होकर के आते हैं। आइए शुरुआत करते हैं, कैसे यहाँ पहुँचें, क्या खाएं और कहाँ रहें इस पर। BHUBANESWAR रेलवे स्टेशन यदि आप ट्रेन से आते हैं तो वहाँ से उतरने के बाद राज्य सरकार की मो बस है, एम ओ मो बस है, उसमें काफ़ी सुविधाएं हैं, वाईफाई भी है, एसी बस भी है उसकी। उससे आप यात्रा करते हैं तो एक घंटे का समय लगेगा, बीस मिनट, बीस रुपये किराया, और इतने में आप AIIMS पहुंच जाएंगे। यदि आप वहां से ओला या उबेर टैक्सी या ऑटो करते हैं तो उसका अपने हिसाब से समय के अनुसार किराया लगता है। यह संस्थान थोड़ा सा रिमोट क्षेत्र में है तो यहाँ खाने पीने की असुविधा है। जब वर्किंग आवर अर्थात ओपीडी का समय होता है उस समय ढेर सारे खाने वाली दुकानें खुली रहती हैं, बाद में छुट्टियों के दिन कम हो जाती हैं। ऐसे में यदि आपको भोजन करना है तो इंस्टीट्यूट के ठीक सामने बाज़ार में कुछ अच्छे अच्छे होटल हैं और इंस्टीट्यूट के पीछे की तरफ एक अनु का ढाबा है या अनु फूड कॉर्नर है। जिस तरह से इसकी सजावट है या इसके अंदर का इंटीरियर है उसे अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा बहुत महंगा होगा, लेकिन यहाँ बहुत लजीज, बहुत सस्ते में आपको भोजन मिल जाता है और हर तरह का व्यंजन, व्यंजन शाकाहारी या मांसाहारी। सबसे प्रसिद्ध या सबसे लजीज अगर व्यंजन देखें तो ये देखिए इडली है, इडली के साथ वड़ा है और वड़ा के साथ यहाँ रसम या चटनी का नहीं बल्कि उसमें प्याज वगैरह कटा हुआ डाला जाता है और साथ में आलू दम, आलू दम मतलब आलू की सब्जी और उसमें घुगनी मटर की सब्जी मिली हुई डाली जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट होता है। एक अलग तरह का यहाँ इडली खाने का आनंद है। पश्चिम बंगाल से लगे हुए क्षेत्र जितने भी हैं BHUBANESWAR के साथ साथ वहाँ पर इडली के साथ आलू दम का प्रचलन है। और जब आप अन्य प्रदेश की ओर बढ़ेंगे, आंध्र वगैरह से जब आप पास आने लगेंगे तो वहाँ इडली के साथ आपको सांभर और चटनी दिए जाने का प्रचलन मिलेगा। केवल बीस रुपये में एक प्लेट, और मुझे लगता है कि भरपूर नाश्ता होता है यह। इसके अलावा एक और चीज़ मैंने देखा, इसको ये लोग पोड़ा छाना बोलते हैं। पोड़ा मतलब जला हुआ और छेना मतलब खोया। ये खोए को जला के या भून के रखते हैं और यह भी स्वादिष्ट मिष्टान है। इसके साथ इडली के साथ इसका भी सेवन लोग करते हैं।
एक और अच्छी बात देखी हमने, मोपेड के पीछे एक ठेला नुमा लगा करके यहाँ तस्वीर में आप देख सकते हैं, उस पर दुकान लगा दिया जाता है। लोग डर करके लेके आते हैं, दुकान लगाया, बेचा, दो घंटे में साफ और घर चले जाते हैं। कैशलेस पेमेंट क्या होता है वह यहाँ आके मुझे पता चला कि एक छोटा सा दुकान वाला नारियल पानी बेच रहा है, वह भी बोलता है पेटीएम कर दो, फ़ोन पे कर दो। अर्थात लोग कैश लेने में कम विश्वास रखते हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे अधिक विश्वास रखते हैं, कार्ड नहीं। क्यूआर स्कैन करिए, हर दुकान में क्यूआर लगा हुआ है, क्यूआर स्कैन करिए और भुगतान करिए। इससे अच्छा क्या, कैश लेकर के घूमने की ज़रूरत नहीं है, आप बस मोबाइल लेके चलिए, भुगतान करिए, खाइए और चल दीजिए। इसी तरह से यहाँ के जो भी रेस्टोरेंट हैं या फिर जितने भी गेस्ट हाउस हैं उसमें भी कैशलेस पेमेंट की विशेष सुविधा, हर जगह कैशलेस, कैशलेस, और इतना कैशलेस तो मैंने कहीं नहीं देखा। आज के सफ़र के लिए सिर्फ इतना ही। अगले सफ़र में फिर कुछ नई बात, भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किए हैं, क्योंकि अगले शहर में फिर कुछ।